हेलो एवरिवन आज हम पढ़ने वाले हैं एक हमारा टॉपिक है बेल पेपर कल्टिवेशन उजिंग हाइड्रोपॉनिक्स तो इसका भी वीडियो मैंने पहले बनाया था बट उसमें भी वॉइस प्रॉब्लम थी एक्चिली मेरे कुछ वीडियो में वॉइस प्रॉब्लम हैं तो मैं उनको फिर से गाल दे रही है फिर से बता दे रही हूं ताकि फिर से जो आगे लोग देखे तो उन्हें कोई दिक्कत ना हो समझने में तो इसलिए आज हम देखने वाले हैं यह हमारा बेसी फोर सेमेस्टे का जो थार्ड यूनिट है उसमें हमें पढ़ना है हाइड जाते हैं यह हमारे पास कोई हम जो भी प्रांट उगाना चाहते हैं वह हम पानी में उसको गो कराते हैं देख पानी रहते हैं लेकिन चल्क आपंप्ल नॉर्मल पानी में रहत है। सभी कुछ और बड़ते हैं धृत्रीन साल खोली tyre पाई इसमें पानी है और है क्वाइब्वानिक सिस्टम भी है अब इसको तुछा किया जाता है है उसका करते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जीने हम डायरेक्लिट आसी हाइब नक्रशरी से प्लांट लाया मतलब seedling लाया, कोई भी plant लाया, stem लाया, stem cutting कुछ भी लाया और इसी hydroponic system में directly हम इसको grow करा देते हैं, डाल देते लेकिन mostly हमारे पास ऐसे plants होते हैं जब हम hydroponics के द्वारा cultivation करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है एक growing medium में उसे grow कराना पड़ता है example के लिए समझे कि मालीजे हम कोई भी plant है हम इसको grow कराना चाहते हैं hydroponic system में थिक मतलब पानी से उसको cultivate करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो हमें क्या करना होगा ना कि हमें मालीजे यह हमारा सीड है समझेगा इसको सीड है वाली जो इसको टॉमेट गॉल्टिबेशन वाला जो वीडियो है उसमें मने बता हूँ हुआ है जैसे कोको कॉयर हो गया वर्मिक्विट हो गया परलाइट हो गया रॉक बूल हो गया यह सारी चीजे ग्रों मीडियम में होती है तो यह जो हमारा सीड था नो पहले हम उसमें ट्रेल लेंगे कुछ भी निमतलब ऐसा कंटेनर लेंगे उसमें हम यह सारी जो ग्रोइंग मीडियम होता है कोको कोयर हो गया पर लाइड वर्मिकुल यह सब डालेंगे और इसमें अपना सीड डाल देंगे कुछ हफ़तों बाद यह सीड है जो प्राउट कर जाएगा और सीड लिंग बन जागा तो सीड जब जब यह जब आने की बाद सीड बन गया है और इसके बाद हम इसको हाइडोपॉनिक सिस्टम में ट्रांसफर कर देते हैं टो यह बेसी के ग्रो कराना पड़ते हैं मतलब हमने सीड लिया है हुआ है तो सबसे पहरे इसको ग्रोंग मीडिये में हम ग्रो करा देंगे ताकि वह स्प्राउट आ जाए इसमें सीडलिंग बन जाए उसके बाद हम इसको ट्रांस्टर कर देते हैं हाइड्रोपॉनिक सिस्टम में तो आप द इसी तो ग्रो एन अवी लेवल इन वाइड वराइटी और टाइपस और प्लेवर्स यह कह रहा है कि जो बेल पेपर है जो कैप्सिकम है वह एक हाइड्रोपॉनिक सिस्टम में ग्रो कराने वाले बहुत ही वाइंडी यूसे कॉमलनी है बहुत जादतर यूस किये जाते हैं भू कराया जाते हैं मतलब फैड्रोपॉनिक सिस्टम में और इनके पस कई सारी वराइट्यों टाइप बी हैं और प्रोसीजर देखते है कि कैसे घ्रो खराया जाता है बेल पेपर को तो प्रोसीजर में सबसे पहले तो हम क्या करें गरेंगे चूजिंग प्रॉपर तो सबसे पहले बात तो यह आगे जो भी कैप्सिकम की जो बेल पेपर की वाराइटी कोई भी चूज कर रहा है हाईड्रोपोनिक के लिए तो सबसे पहले इस बात पे वो डिपेंड करेगी इस हिसाब से चूज करना पड़ेगा कि वो किस कल्टिवेशन में स्वारी किस चूज सबसे पहले होगी जैसे प्रॉपर ब्राउन पीपर ब्लू पीपर है बिने रोसाइन जैली पैनो पीपर एड्सक्तरा यह सारी कुछ वराइटी है जो गुरोग कराए जाता है ठीक तो यह प्रोसिजर में सबसे पहले हम क्या करेंगे कि प्रॉपर वाराइटी करेंगे और और में कणेळड करींगे तो हमें ग्रोंग बिडिम स्लिक्ट करना पड़ेगा तो और रैट ग्रोंग मिडियं Si सकसेस्पूल हम उब क्रिपर कल्टिवेशन और तो और बात करते हम तो जब हम ब्लोंग मीडियम चूस करते हैं तो इसमें पानी की मातरा की बढ़ हो अई भी द्रीलच नीजंग चाहिए खानी की और पटैञी everyone टोयाइक वीयर्टाइं शाई है शोगी मैं जान टोयाइक वर्णिक नेğर शाक्तिन सबस्दाएं की तोयेच हम compare free content 3 हम क्या करेंगी third step क्या होते है selecting »clepting nutrient solution》 अब हम nutrient solution ड़लेंगे nutrient solution क्या जब वो हमारा पानी होता है न पानी में ultimately growing medium के बाद हम our high vist принцип हम करने वाले वाले हैं transfer to nutrient solution तो उस पानी में nutrient solution डले जाते हैं तो we're gonna sets करेंगे select करेंगे there are different types of nutrient solution हमाँ पास कई तरह की nutrient solution है synthetic, organic और mineral तीन तरह के है nutrient solution synthetic solution क्या होते हैं synthetic solutions are made from inorganic chemicals and are most common type जैसे की नाम से भी पता है तो यह inorganic chemicals से बनाए जाते हों सबसे common type के यही है organic solutions are made from organic matter such as compost or manure organic solution क्या होते हैं compost या manure से बनाए जाते है mineral solution is made from natural occurring elements or compound mineral solution जो नेचर में आकर होते है कि minerals है, compounds है उनके द्वारा जो nutrient solution बनाया जाता है तो उन्हें mineral solution क्याते हैं तो यह तीन तरह की nutrient solution यूज किया जाते है solutions के भी chosen depending on the variety of paper और यह solution भी कोहल सी variety हम यूज कर रहे है इस बात पर depend करेगा अब fourth step है setting of the hydroponic system अब हम nutrient solution हमने चूज कर दिया हम nutrient hydroponic system हम सेट कर देंगे तो in order to set up a hydroponic system following items और एक hydroponic system को set करने के लिए हमें इन चीजों की जरूरत होती है सबसे पहले तो hydroponic system ही चाहिए फिर दूसरा growing medium चाहिए तभी तो हम grow करा पागे इससे shift करेंगे water pump चाहिए पानी के लिए paper seeds चाहिए हम seeds से grow कराएंगे pH test की चाहिए उस पानी की उस water की pH को maintain करने के लिए ठीक nutrient solution चाहिए तभी हम उसमें grow हो पाएगा harvesting papers अब देखिए यह सारी हमने जब step देखी कि हमने variety selective growing medium में किया तो यहाद पे देखिए जब हम बात कर रहें कि hydroponic system में paper seeds मतलब हम growing medium में क्या करेंगे सबसे पहले उस seeds को यह जो पीपर seeds से grow करेंगे जब यह sprout हो जाएगा सीरलिंग बन जाएगा तो simply इसको hydroponic system में हम transfer कर देंगे ठीक और उसके बाद इसकी harvesting की जाएगे यह सारी बाते ध्यान रिखने पड़ती है क्योंकि step तो simple है कि हम growing medium से transfer कर देंगे hydroponic system में ठीक तो अब पाचवाई step है हमारा harvesting paper after few weeks paper will be grown and it is then harvest कुछ हफ्तो बात paper जो है capsicum है वो grow कर जाती है और उन्हें harvest कर लिया जाता है sharp knife और use to cut the paper जो sharp knives होती है उनका use के जाता है papers को capsicum को काटने के लिए ठीक अब बात करते है hydroponic system हम चूज कर सकते काई सारी तरह के हमेरे पास hydroponic system होती है कुछ NFT होता है nutrient film technique हम जिसे कहते हैं deep water technique होता है फिर ab and flow होता है तो simply में बताओ तो अकर NFT में क्या होता है न देखे a system where the roots of the plants were exposed to a thin film of nutrient nutrient film technique में क्या होता है कि देखे जब हम seed sprout करेंगे यह वह seedling बन जाएगा तो उसका root तो होगा ना जब निकल जाती है तो हम उसको hydroponic system में transfer कर देते हैं अगर हम nutrient film technique ले रहे हैं तो इसमें क्या होता है यह hydroponic system में जिसमें क्या किया जाता है जो roots होती है plant की वो थोड़े से हलकी से nutrient solution में यहां तक ले रहे तो यहां तक हमारे roots पढ़ी रहेंगे ठीक इनसे nutrient लेंगे और plant ग्रो करेगा deep water culture में क्या हो जाता है कि roots को पूरी तरह उस nutrient solution में submerge कर दिया जाता है aeroponics क्या होता है a system where root of plant are misted with nutrient solution nutrient solution को उसमें इसाथ मिला दिया जाता है तो यह कुछ hydroponic systems है तो इनी में transfer किया जाता है उनको अब बात करते हैं कि factors to be considered for hydroponic paper cultivation क्या किन-किन factors का किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना पड़ता है जब paper cultivation हम करते है hydroponic paper cultivation उसके बारे में हम देखते हैं तो सबसे पहला है light requirement तो paper needs at least 6 hours of light per day जब हम hydroponic skeptica well paper की cultivation करते हैं तो कम से कम 6 घंटों की light हमें चाहिए होती है कम से कम 6 घंटे light उसको मिलना चाहिए तब ही वो बढ़िया से grow कर पाएगा next है necessary nutrients कुछ nutrients है जो necessary है उन्हें मिलना चाहिए temperature and humidity levels को भी maintain करना पड़ता है तो papers need a temperature range of 18 to 27 degrees Celsius to grow properly papers को क्या होता है ना temperature range 18-27 degrees Celsius का ही बढ़िया होता है तब ही वो बढ़िया grow करते है इस temperature पे और ideal humidity level जो है उसकी 50-60% रहने चाहिए pH level अगर बात करें तो paper plants require a pH range of 6 to 6.8 जो water हम ले रहे है उसका 6 to 6 to 8 ही रहना चाहिए pH level time taken to grow hydroponics paper तो different time taken by different varieties यह बात करें कि कितने समय में hydroponics paper ग्रो कर जाएगा तो यह अलग-अलग varieties अलग-अलग time लेती है कोई कम लेते कोई ज्यादा लेते example के लिए है growing paper takes about 70 days नॉर्मल जो bell paper होता है 70 दिनों में हो जाता है लेकिन जो जली पैनों होता है एक वाराइटी है बेल पेपर की यह 40 दिनों में हो जाता है और प्लाइट साइज भी मैटर करती है जितना बड़ा प्लांट होगा उतना ज्यादा टाइम लेगा फूटिंग होने में उसकी वह मैच्यूर होने में इसके लब एक और पॉइंट आता है कि वाटर को हमें हर 14 दिनों पर रिप्लेस करना पड़ते हैं बतलब जो निट्रि थे लिए करेंगए ज्यादा खेंगू यूआचायच नियूस करता है जितना प्लांट होने जो एक प्लावा चाहिए इसके लिए में कि पी घूटिंग रादाश यूदा खवाओब क्वेश्यूद पाइंट डिएर निए जोटिंग रटादाए इसकाषण पश्यूदों स